Akshra Singh बताती हैं कि Pawan Singh चाहते थे कि Akshra Singh जब भी सेट पर जाएं तो Pawan Singh से एक बार मिलकर जाएं और अपने किसी गाने और फिल्म के सेट पर जाने से पहले अक्षरा पवन का पैर छूकर जाएं। लेकिन एक दिन Akshra Singh अपने फिल्म के सेट पर जाने से पहले Pawan Singh से मिलने नहीं जाती हैं और Pawan Singh का पैर छूना भूल जाती हैं। यानी Akshra Singh बिना Pawan Singh से मिले शूटिंग के सेट पर चली जाती हैं, जहां सेट पर Akshra Singh की मां भी होती हैं। और Akshra Singh उस सेट पर जिस फिल्म की शूटिंग कर रही थी उस फिल्म का नाम था पवन राजा, जिस फिल्म में Akshra Singh की मां भी मदर के किरदार में नजर आई थी। और आगे Akshra Singh बताती हैं कि जब Pawan Singh को ये बात मालूम पड़ती है कि Akshra Singh उनसे बिना मिले सेट पर चली गई तो Pawan Singh सेट पर काफी गुस्से में आते हैं और Akshra Singh पर खूब गरजने लगते हैं और फिल्म के डायरेक्टर प्रोड्यूसर से कहते हैं कि इस लड़की को फिल्म से आउट करो, इस लड़की को मैं देखना नहीं चाहता हूं, इसके साथ मुझे काम नहीं करना। इतना ही नहीं, अक्षरा बताती हैं कि Pawan Singh गुस्से में आकर सेट पर तोड़फोड़ करने लगते हैं और वैनिटी में जाकर Pawan Singh शीशा तक तोड़ देते हैं। इतना ही नहीं, अक्षरा पवन की सच्चाई बताते हुए आगे कहती हैं कि मेरी माँ को उस वक्त तक ये पता नहीं था कि हम दोनों रिलेशनशिप में हैं, हम दोनों एक दूसरे को डेट कर रहे हैं, इसलिए मेरी माँ इन चीजों से बिल्कुल अनजान थी। लेकिन Pawan Singh गुस्से में जाकर मेरी माँ को भी बता देते हैं कि हम लोग रिलेशनशिप में हैं और Pawan Singh मुझे मेरी माँ के सामने गंदी गाली भी देते हैं और ये बात मेरी माँ को बर्दाश्त नहीं होता है और मेरी माँ उसी वक्त Pawan Singh को चप्पल निकाल कर मारती है। बाकी आपको ये बात बता दें कि ये कहानी उस समय की है जब अक्षरा पवन एक दूसरे के साथ रिलेशनशिप में थे, दोनों एक दूसरे को डेट कर रहे थे, दोनों एक दूसरे से प्यार करते थे। बाकी आगे की पूरी कहानी क्या है ये हम आपको आगे की वीडियो में विस्तार से बताते हैं, लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम है डॉली पांडे, मेरे साथ है कैमरामैन विशाल और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। यूं तो हम सब जानते हैं कि Akshra Singh और Pawan Singh करीब चार से पांच साल एक दूसरे को डेट किए हैं, एक दूसरे के साथ रिलेशनशिप में थे, लेकिन Akshra Singh को बिना बताए Pawan Singh एक दिन अचानक से शादी कर लेते हैं। तब से ये दोनों एक दूसरे से अलग हो जाते हैं और ब्रेकअप के बाद Akshra Singh मीडिया में आकर Pawan Singh के ऊपर कई तरह का आरोप लगाती हैं और Pawan Singh के कुकर्मों का पर्दाफाश करती हैं। बाकी आपको बता दें कि हम आपको अक्षरा पवन के रिश्ते की जो भी कहानी सुना रहे हैं ये, ये हम खुद से नहीं सुना रहे हैं, बल्कि Akshra Singh ने खुद अपने एक निजी इंटरव्यू में बताया था। Pawan Singh से अलग होने के बाद Akshra Singh तीन चार साल पहले के एक इंटरव्यू में बताती हैं कि Pawan Singh हमेशा चाहते थे कि Akshra Singh उनके सामने झुककर रहें, उनके पैर की जूती बनकर रहें और Pawan Singh जो भी कहें Akshra Singh वो चुपचाप मान लें। इसलिए वो Akshra Singh के सामने अजीबोगरीब शर्त रखते थे और वो चाहते थे कि Akshra Singh जब भी किसी फिल्म या गाने के सेट पर जाएं तो Pawan Singh का पैर छूकर जाएं। और हमने Akshra Singh का ऐसा कई स्टेज शो देखा भी है जहां Pawan Singh मंच पर गाना गाते थे और Akshra Singh मंच पर जब आती थी तो वो सबसे पहले Akshra Singh Pawan Singh का पैर छूती थी। लेकिन वही Akshra Singh ब्रेकअप के बाद Pawan Singh का पर्दाफाश करते हुए कहती हैं कि जब मैं Pawan Singh के साथ थी तो Pawan Singh के कई गंदी आदतों की वजह से मुझे कई बार अपमानित होना पड़ता था, शर्मसार होना पड़ता था।
Akshra Singh बताती हैं कि Pawan Singh बहुत दारू पीते थे, दिन में भी दारू पीते थे, वो इतना दारू पीते थे कि कई बार दारू पीकर वो एयरपोर्ट पर लौटने लगते थे और Akshra Singh Pawan Singh को नशे की हालत में एयरपोर्ट पर इधर उधर लेकर भागती थी ताकि सिक्योरिटी का नजर Pawan Singh पर ना जाए। Pawan Singh के लोग उनको ऐसी हालत में देखकर छोड़कर भाग जाते थे और Pawan Singh की इन्हीं आदतों की वजह से उनको कई बार फ्लाइट में जाने से रोक दिया जाता था। इतना ही नहीं, Pawan Singh का असली चेहरा तब सामने आया जब Akshra Singh ने कहा कि Pawan Singh दारू के नशे में एयर होस्टेस के साथ भी बदसलूकी करते थे। एयरपोर्ट पर Pawan Singh दारू के नशे में किसी भी लड़की को जाकर पकड़ लेते थे, जिसका न्यूज भी खूब वायरल हुआ था। और Pawan Singh की ऐसी कई गंदी आदतों की वजह से Akshra Singh को सबके सामने अपमानित होना पड़ता था। बाकी सच है कि Akshra Singh जब तक Pawan Singh के साथ थी, उनकी सारी गंदी आदतों को बर्दाश्त करती थी, किसी को बिना बताए चुपचाप Pawan Singh की सारी गंदी आदतों को झेलती थी, सहती थी, इसलिए Pawan Singh का असली सच्चाई सामने नहीं आ पाता था। लेकिन जैसे ही Pawan Singh की शादी ज्योति सिंह से हुई, जैसे ही Akshra Singh को Pawan Singh के दूसरे शादी के बारे में पता चला और Akshra Singh को जो महसूस हुआ कि Pawan Singh ने Akshra Singh को चीट किया है, तब से Akshra Singh Pawan Singh से अलग हो जाती हैं और उनके खिलाफ हो जाती हैं और Pawan Singh के सारे कुकर्मों की चिट्ठी मीडिया में आकर खोलने लगती हैं। तब जाकर पता चलता है कि कैमरे पर दिखने वाले Pawan Singh, भोजपुरी के सुपरस्टार और पावर स्टार कहे जाने वाले Pawan Singh का असली चेहरा क्या है, पर्दे के पीछे उनका असली व्यक्तित्व कैसा है, महिलाओं के साथ उनका रवैया कैसा है और वो अपने साथ काम करने वाली महिला कलाकारों की कितनी इज्जत करते हैं और उनके साथ किस तरीके से पेश आते हैं। बाकी Pawan Singh और Akshra Singh की कहानी आपको कैसी लगी, अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। फिलहाल इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करती हूँ और मिलते हैं इसी किसी नए वीडियो के साथ। तब तक मुझे इजाजत दीजिए, धन्यवाद।